So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty और Nifty बैंक के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, यहाँ तक कि शेयर मार्केट के रिगार्डिंग सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने अभी तक मुझे मेरे पब्लिक Telegram Channel के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। इस चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड की हुई है। साथ में अगर आप Nifty Bank Nifty के ऑप्शंस के अंदर काम करना चाहते हो तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी मंथली फीस सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है। और अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक्सपायरी के दिन काम करना चाहते हो तो एक्सपायरी के लिए पर एक्सपायरी आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। पेमेंट के बाद जो पेमेंट का स्क्रीनशॉट रहेगा वो इस नंबर के ऊपर भेज देना है। और जो भी लोग कल के एक्सपायरी के लिए ज्वाइन होना चाहते हैं तो जल्दी से पेमेंट कीजिएगा। सिर्फ 45 मेंबर्स ही मैं अलाउ करने वाली हूँ, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और इस पब्लिक चैनल के ऊपर लाइव मार्केट के अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो ये ग्रुप ज्वाइन करना मत भूलिएगा। ये फ्री चैनल है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक भी आपको प्रोवाइड की हुई है। सो, अभी हम लोग बात करते हैं Bank Nifty के ऊपर। तो Nifty बैंक की आज की जो क्लोजिंग है वो कहाँ पे मिली है, 35,620 के पास Nifty बैंक आज बंद हुआ है। तो कल के रेंज में ही आज भी घूमता हुआ हमें Nifty बैंक दिखाई दे रहा है। और ये बात है कंसोलिडेशन। तो कंसोलिडेशन जब भी होता है तो मार्केट के लिए हेल्दी ही होता है। और अभी अगर देखें तो डेली चार्ट के ऊपर एक पॉजिटिव कैंडल है, तो कल की गिरावट के बाद आज Nifty बैंक ने उतनी गिरावट नहीं दिखाई, साथ में 200 का लेवल होल्ड रखा है। तो मैंने कल के वीडियो में आपसे बात की थी कि अगर Nifty बैंक 35,200 के ऊपर ट्रेड करता है तो यहाँ से फिर से Nifty बैंक हमें 35,750 800 के पास आता हुआ दिखाई दे सकता है।
और 35,800 से लेके 36,000 ये जोन निफ्टी बैंक के लिए रेजिस्टेंस जोन है। ऊपर की बात तभी कर सकते हैं जब ये जोन पार हो जाएगा या फिर इसके ऊपर एक क्लोजिंग मिल जाएगी। फिलहाल तो निफ्टी बैंक एक रेंज में फंसा हुआ है, अप्स एंड डाउन, बस बस यही बात हमें पूरे मार्केट में, लाइव मार्केट में दिखाई दे रही थी। मॉर्निंग में ही मैंने अपडेट कर दिया था प्रीमियम ग्रुप वालों को कि मार्केट के अंदर हमें एक फॉल भी देखने को मिलेगा और वहां से ही राइज भी होगा, यानी कि फॉल राइज फॉल राइज यही सब चल रहा था आज मार्केट के अंदर। तो ऑप्शंस के अंदर ऐसे में काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी हमने एवरी ट्रेड के अंदर 30 से 40 पॉइंट्स निकाल ही लिए। वो बड़ा मूव नहीं मिला जैसे कि हमें रोज मिलता है, लेकिन कुछ ना कुछ तो एवरी ट्रेड के अंदर हमने निकाल ही लिया। मैंने आज ट्रेडर्स को पहले ही बता दिया था कि सभी लोग फर्स्ट टारगेट के पास ही बुक करो, सेफ ट्रेडर जो है वो निकल जाओ, क्योंकि मार्केट कहीं से भी यू टर्न लेगा, थोड़ा गिरेगा फिर से ऊपर जाएगा, वहां से फिर से गिरेगा फिर से ऊपर जाएगा, तो जिगजैग चल रहा था। तो ऐसे में हमें थोड़े थोड़े पॉइंट से निकालने चाहिए ताकि हमारा नुकसान ना हो। तो अभी अगर डेली चार्ट के ऊपर देखें तो पॉजिटिव कैंडल है और आज की बात करें तो आज की जो ओपनिंग थी वो 35,358 के पास थी। वहां से निफ्टी बैंक ने 35,768 का इंट्राडे हाई किया था और जो लो था वो था 35,285 का। ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर क्या हालत है देख लेते हैं हम लोग। तो ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर से देखें तो ओपन इंटरेस्ट जो है वो 36,000 के ऊपर है और जो कल हमें ऊपर के साइड में एडिंग दिख रही थी, आज ऊपर के साइड में हमें जो है वो कॉन्ट्रैक्ट्स के एग्जिट दिख रही है। और अभी अगर देखें कॉल राइटिंग सबसे ज्यादा 36,200 के ऊपर बनी हुई है। तो अगर निफ्टी बैंक यहाँ से अपसाइड के लिए आता है तो 36,000 और 36,200 तक हमें बढ़ता हुआ नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में यानी कि कल की एक्सपायरी के लिए दिखाई दे सकता है। तो कल की एक्सपायरी के रेंज की बात करें तो अपसाइड के लिए 36,000 और 36,200 के चांसेस बने हुए हैं। डाउन साइड की बात करें तो देखिए हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें 96,000 का दिख रहा है जो कि है 35,000 के लेवल के ऊपर। वही पुट राइटिंग की बात करें तो हाईएस्ट पुट राइटिंग जो हमें दिख रही है अभी वो दिख रही है 35,500 के लेवल के ऊपर विथ 91,000 ओपन इंटरेस्ट। तो अभी अगर देखें तो 35,500 ये लेवल मैंने कल भी आपसे बात की थी कि इस लेवल के ऊपर अगर निफ्टी बैंक स्टेबल कर लेता है तो थोड़ी बहुत हमें एक बाइंग जो है वो देखने को मिलेगी। तो आज तो मैनेज कर लिया है निफ्टी बैंक ने, कल अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो डाउन साइड के लिए 35,000 टेस्ट होने के चांसेस बने हुए हैं निफ्टी बैंक के। सो ये दो सपोर्ट इंपॉर्टेंट है, अपसाइड के लिए 36,000 एंड 36,200 का रेजिस्टेंस रहेगा।
वही इंट्राडे सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करें चार्ट के ऊपर से तो देखिए फर्स्ट जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है वो बना हुआ है 35,550 का लेवल। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें 35,350 एंड 35,110 और 35,050 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। ये डाउन साइड के लिए Nifty बैंक के लिए सपोर्ट का काम करते हुए हमें नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में यानी कि एक्सपायरी के लिए दिखाई दे सकते हैं। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट जो रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा यहाँ से 35,750 का लेवल। अगर ये रेजिस्टेंस Nifty बैंक पार कर लेता है तो यहाँ से जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है वो है 35,890 एंड 36,050 का लेवल। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर ज़रूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी Nifty बैंक के लिए तो हमने बात कर ली, अभी बात करते हैं Nifty 50 के ऊपर। तो Nifty की बात करें तो देखिए Nifty ने डेली चार्ट के ऊपर एक निगेटिव कैंडल फॉर्म की है। तो ऐसा बहुत बार देखा गया है कि Nifty और Nifty बैंक दोनों अपोजिट चल रहे हैं। आज अगर बात करें तो Nifty जो है वो हमें ज़्यादा गिरता हुआ दिखाई दिया। डाउन साइड के लिए जो मूव था वो Nifty का थोड़ा क्लियर था as compare to bank Nifty. Bank Nifty upside के लिए हमें अच्छा दिख रहा था। तो अभी अगर बात करें Nifty की तो क्लोजिंग मिली है 16,522 के पास। तो देखिए अभी आज के गिरावट की बात करें तो ओपनिंग जो थी वो 594 के पास थी, वहां से इंट्राडे लो था 16,438 का और इंट्राडे हाई था 16,650 का। तो 16,700 ये Nifty Nifty के लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। तो दो टाइम Nifty ने ये लेवल टेस्ट किया था तोड़ने के लिए, लेकिन नहीं हो पाया। आज 650 तक ही गया और अभी आज जो लो था वो 438 का था। तो अभी अगर Nifty की बात करें तो Nifty देखिए जब तक 16,500 के ऊपर है तब तक Nifty जो है वो हमें पॉजिटिव दिखाई दे सकता है। अगर Nifty 16,500 के नीचे क्लोजिंग देता है तो यहाँ से 16,400 और 350 ये डाउन साइड के टारगेट जो है वो Nifty के लिए बने हुए हैं। अपसाइड की बात करें तो 16,700 जब तक क्लियर नहीं होता है ऐसे ही रेंज में फंसा हुआ दिखाई देगा Nifty. तो ये बात का ध्यान रखिएगा, अपसाइड की बात अभी हम लोग नहीं करेंगे। जब 16,700 ब्रेक होगा तभी Nifty के अंदर कुछ अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो अभी यहाँ से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 16,480 का लेवल। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो 16,410 एंड 16,350 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा यहाँ से 16,580 का लेवल। अगर ये लेवल क्लियर हो जाता है तो यहाँ से 16,650 एंड 16,700 तक Nifty हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है Nifty 50 के लिए। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.